हेलो व्यूअर्स, narration के अगले वीडियो में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने पर्सन चार्ट देखा था और उसी की सहायता से हम लोग change of person सीखेंगे। और आज हम कुछ एग्जांपल्स की सहायता से इसे बदलना सीखते हैं, जैसा कि आपके स्क्रीन पे है। पहला एग्जांपल है he says I am going to my college. जैसा कि पिछले वीडियो में कहा गया था कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच में पर्सन तो चेंज होता है, लेकिन चेंज ऑफ टेंस या change of other parts of speech नहीं होता है। और हम लोग इसी रूल की सहायता से सबसे पहले change of person सीखेंगे या इस वीडियो में जानेंगे। तो he says, इसमें बदलने के लिए क्या होता है कि ही आगे चेंज नहीं करते हैं, सेज का सेज हो गया। इन्वर्टेड कॉमा को डैट में चेंज करते हैं, इन्वर्टेड कॉमा डैट में चेंज होता है, तो he says that. अब देखिए पर्सन चार्ट में, जैसा कि आप लोग पर्सन चार्ट याद कर चुके होंगे और नहीं भी जो याद किए हैं वो देखे ज़रूर होंगे, उसको एक जगह पे पहले बाहर निकाल लीजिए वीडियो रोककर और उसकी सहायता से इसको चेंज करना सीखिए। I I first person singular number का है, तो इसको सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे, जैसा कि S O N one two three rule से हम जानते हैं यदि अंदर में यानी रिपोर्टेड स्पीच रिपोर्टेड स्पीच में फर्स्ट पर्सन हो तो उसको सब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं। देखिए पर्सन चार्ट में से केवल इसमें ही है आई, और उस पर्सन चार्ट में कुछ भी नहीं आया है। I, my, mine, me, we, our, our, us, you, yours, he, his, जैसा में कुछ नहीं आया, सिर्फ आई आया है, यानी सिर्फ इसी को चेंज करना है। तो आई फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट ही है, तो इसको हटाना है और ही के सब्जेक्ट को लाना है। तो आई नॉमिनेटिव केस में है, तो ही जो है यह खुद भी नॉमिनेटिव केस में, यानी ही का नॉमिनेटिव केस लाना है, तो ही का नॉमिनेटिव केस ही होता है, तो यहाँ हो गया ही। देखिए इस चार्ट में आई हटाना है और ही लाना है, जैसा कि आप लोग देखे हैं कि आई हटाना है और ही का नॉमिनेटिव केस लाना है, तो आई नॉमिनेटिव केस में है और ही का नॉमिनेटिव केस तो खुद ही है, तो आई हटा के क्या लाए हैं ही। आई को चेंज करना है किसके अनुसार, ही के अनुसार। तो आई के आई एक नॉमिनेटिव केस का प्रोनाउन है, तो ही का नॉमिनेटिव केस खुद ही है, तो यहाँ आई को हटा के हम ही लाए थे, यहाँ पे ही, आई हटाए और ही लाए, तो ही और ही के अनुसार I am नहीं होता है, इज होता है, ही is going. देखिए अभी तो हम कर रहे थे नहीं है, लेकिन एक और वर्ड था माई, माई भी फर्स्ट पर्सन में है, आई का रूप है माई, तो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार नहीं ही के अनुसार। तो देखिए यहाँ माई जो है फर्स्ट पर्सन है, तो ही के अनुसार बदलेगा, यहाँ सब्जेक्ट ही है, क्या कौन सा सब्जेक्ट, तो रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट ही है। तो माई जो केस है वो पोजेसिव एडजेक्टिव है, पोजेसिव एडजेक्टिव ही है, पोजेसिव एडजेक्टिव। तो यहाँ ही का पोजेसिव एडजेक्टिव लाना है, ही का पोजेसिव एडजेक्टिव रूप देखिए जैसा कि स्क्रीन पे है, ही का पोजेसिव एडजेक्टिव होता है हिज, तो यहाँ माई हटाएंगे और उसके यहाँ पे ही हिज आएगा। देखिए माई को चेंज करना ही के अनुसार, माई हटाना है, ही के रूप को लाना है, तो माई पोजेसिव एडजेक्टिव में है तो ही का पोजेसिव एडजेक्टिव जो यहाँ हिज है तो हिज आएगा यहाँ, टू हिज, और फिर चेंज होगा जो बचा है कॉलेज। यहाँ पर्सन चार्ट में दो शब्द आए थे, आई और माई। शुरू में तो हमने सिर्फ आई कहा था, माई पे ध्यान नहीं था, तो आई और माई दोनों आया है और दोनों फर्स्ट पर्सन का ही है, तो उसको सब्जेक्ट ही के अनुसार बदले हैं। ये नॉमिनेटिव केस का है आई, तो ही का नॉमिनेटिव केस ही, ही आया है, और माई जो है पोजेसिव एडजेक्टिव है, तो ही का पोजेसिव एडजेक्टिव हिज आया है। इस तरह से आपको एग्जाम्पल देखते हैं। You say I am going to my college, ऊपर वाला ही हम रखे हैं, सिर्फ सब्जेक्ट बदले हैं, तो यू से डैट। फिर देखिए I first person nominative case, <clears throat> तो I first person nominative case है, तो सब्जेक्ट के अनुसार फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार यू के अनुसार, तो यहाँ यू आएगा, यू के अनुसार एम ना होके आर हो जाएगा। गोइंग टू माई, माई जो है पोजेसिव केस है, तो यू का पोजेसिव केस योर कॉलेज। देखिए क्वेश्चन है जो I am going to my college, यहाँ भी है, यहाँ भी सेम क्वेश्चन है, सिर्फ सब्जेक्ट बदला है, यहाँ ही सेज है, यहाँ यू से है। तो ही के अनुसार आई और माई बदला, यहाँ यू के अनुसार आई और माई बदला। तो आई नॉमिनेटिव केस है तो यू का नॉमिनेटिव केस यू होता है, जैसा कि चार्ट में आप लोग देख चुके हैं, और या फिर पिछली वीडियो में याद किए हैं, जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा हो वो उसे देखें, उस चार्ट को याद करें, या फिर बनाते समय कम से कम अपने पास रखें। माई पोजेसिव एडजेक्टिव है तो यू का पोजेसिव एडजेक्टिव योर है। अब इसके बाद अगला एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। अब देखिए इसमें सी सेज टू मी, तो सब्जेक्ट सी है, सेज टू या से टू को बदलते हैं टेल में, से टू है तो टेल का यूज करेंगे, से में एस सी एस लगा हुआ है तो टेल में एस सी एस में एस लगेगा, सी टेल्स, से टू के बदले आया टेल, सेज है तो टेल्स हो गया, मी टू हट जाता है टेल लिखने पर, इन्वर्टेड कॉमा को पहले की तरह डेट में बदलते हैं। अब देखिए पर्सन चार्ट में यहाँ क्या क्या है, आई और योर दो हैं, तो आई फर्स्ट पर्सन का सब्जेक्ट है और योर है जो सेकेंड पर्सन का पोजेसिव एडजेक्टिव है। तो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सी के अनुसार बदलेंगे, तो सी का सब्जेक्ट लिखना है, तो सी खुद एक सब्जेक्ट है, सी के अनुसार इज हो गया, जैसा कि पर्सन चार्ट में आप देख सकते हैं। योर जो है सेकंड पर्सन पोजेसिव है, तो योर सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, यहाँ ऑब्जेक्ट है मी, तो मी के अनुसार बदलना है योर को, तो योर पोजेसिव एडजेक्टिव है तो मी का पोजेसिव एडजेक्टिव लाना है, तो मी का हो गया माई टीचर, माई टीचर। अब देखिए यहाँ पे इसको दूसरे ढंग से भी समझ सकते हैं कि आई को बदलना है सी के अनुसार तो सी लिख दिए, योर को बदलना है मी के अनुसार तो यहाँ समझिए कि मी लिख दिए। अब केस मिलाएंगे, आई नॉमिनेटिव केस में है, सी के नॉमिनेटिव केस है तो हाँ ठीक है। योर है जो पोजेसिव एडजेक्टिव है, मी पोजेसिव एडजेक्टिव था नहीं था, तो मी का पोजेसिव एडजेक्टिव रूप होता है माई, तो यहाँ पे उचित माई आया। इसी नियम से इसको देखिए बताते हैं, राम सेज टू हर, तो राम tells her that I first person, तो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार राम यानी ही के अनुसार, need your second person her के अनुसार, तो समझिए कि हाँ हम हर लिख दिए हैं। सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट है हर, सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो यहाँ से का ऑब्जेक्ट हर है तो हर लिख दिए। हेल्प। अब देखिए इसको चेंज करते हैं, जो दो शब्द हम चेंज किए हैं आई और योर दोनों को, तो आई फर्स्ट, फर्स्ट पर्सन का है नॉमिनेटिव केस में, तो जो हम इसके बदले ही लाए क्या नॉमिनेटिव केस है, तो बिल्कुल है, सही है ये। योर जो पोजेसिव एडजेक्टिव है तो हर पोजेसिव एडजेक्टिव है, तो फॉर्चुनेटली हर भी पोजेसिव एडजेक्टिव ही है, इसलिए यहाँ पे ही सही है। अगर यहाँ हिम रहता और योर बदलते तो हिम के लिए हिज लिखना पड़ता, और ही के अनुसार नीड नहीं सही है, यहाँ होगा नीड, सिंपल प्रेजेंट का है, हेल्प का हेल्प रह गया। अगला एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, Ram will say to, sorry Sita will say to Ram you hate me, तो हो गया Sita, Sita will say to को बदलेंगे टेल में, tell Ram that you second person और me first person, second person object Ram के अनुसार, तो चलिए ही लिखते हैं, हेट रहने देते हैं, और me first person subject Sita के अनुसार, सी-, सीता के लिए क्या यूज होता है सी। अब दोनों का केस मिलाइए, यू सब्जेक्ट है तो ही क्या सब्जेक्ट है, हाँ है, सही है, ही के अनुसार हेट्स होगा। मी जो है ऑब्जेक्टिव केस में है, तो क्या सी ऑब्जेक्टिव केस है, बिल्कुल नहीं है, तो सी का ऑब्जेक्टिव केस होता है हर, तो यहाँ सी ना होके हर होगा। यहाँ me first person subject Sita के अनुसार बदलाया, सी के अनुसार बदलाया, लेकिन चूंकि मी जो है ऑब्जेक्टिव केस में है इसलिए सी का ऑब्जेक्टिव केस क्या आएगा, हर आएगा। अगला हम लोग देखते हैं, Raman says to, says to को बदलेंगे टेल्स में, Sita that this is mine. इसमें देखिए पर्सन चार्ट से क्या आया है, माइन और योर्स, माइन और योर्स, यहाँ योर्स है, माइन और योर्स दो वर्ड है, तो दिस को नहीं बदलेंगे चूँकि हम पहले ही बता चुके हैं कि जब प्रेजेंट या फ्यूचर में हो रिपोर्टिंग वर्ब तो चेंज ऑफ टेंस और change of other parts of speech नहीं होता है, तो दिस का दिस रह जाएगा, दिस के अनुसार इज सही है। Mine first person Raman ही के अनुसार, रमन के लिए ही यूज होता है, मान लीजिए यहाँ ही लिख दिए। एंड That is your second person Sita के अनुसार, यानी सीता के अनुसार सी मान लीजिए सी लिख दिए। अब देखिए इसका मिलाते हैं दोनों का ही और सी जो हम चेंज किए हैं उसको मिलाते हैं कि सही है या इसको चेंज करना होगा, बदलना होगा। तो माइन जो है पोजेसिव प्रोनाउन है, तो ही पोजेसिव प्रोनाउन है नहीं है, तो ही का पोजेसिव प्रोनाउन रूप हिज लिखना होगा, केस मिलाना होगा, हम ध्यान रखिएगा। योर्स पोजेसिव प्रोनाउन है तो क्या सी का possessive pronoun she sorry she है जो पोजेसिव प्रोनाउन रूप में है, तो बिल्कुल नहीं है। सी का पोजेसिव प्रोनाउन रूप लिखना होगा जो होता है हर्स। तो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट रमन के अनुसार तो हम ही लिख दिए, सेकंड पर्सन सीता के अनुसार सी लिख दिए, लेकिन केस नहीं मिला। केस जो है ही का पोजेसिव प्रोनाउन रूप हिज लिखना पड़ा है और योर्स जो है पोजेसिव प्रोनाउन रूप ही भी है तो इसको बदलना पड़ा हर्स में। सी का पोजेसिव प्रोनाउन होता है हर्स। तो आशा है कि आप लोगों ने इसको समझा होगा। वीडियो है जो आप लोग एक बार दो बार और देखिए और अपने साथ पर्सन चार्ट ज़रूर रखिए ताकि समझने में आसान हो। इसके बाद ही परेशानी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, हम फिर से इस पर वीडियो बनाकर इसको अच्छे ढंग से और भी अच्छे ढंग से समझाने की कोशिश करेंगे करेंगे। हालांकि मेरी मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको अच्छे ढंग से समझा सकूं। जो नए व्यूअर्स हैं वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो भी वैसे स्टूडेंट्स हैं जिन्हें वॉइस narration की आवश्यकता है तो आप इसे फॉरवर्ड करें ताकि अन्य लोगों को भी लाभ मिल सके। तब तक के लिए थैंक यू.